पहले थियास की किताब पहले थियास की किताब उसका एथिया है माणुदफभाच्छन के साथ इस वचन के साथ और समझ के साथ इस वचन को हम पढ़ेंगे तब दावीदु सहस्तर अधिपतुलतोनों, शिताधिपतुलतोनों, अधिपतुल अंदर तोनों, आलोचन चेसी, समाजमगा कूडिना, इश्रायल अंदर तो इलाग सलविच्चेनू तब दावुद ने इश्रायल की सारे मंडली से कहा, येदी वह तुमको अच्छा लगे और हमारे परमेश्वर की इच्छा हो, तो इश्रायल के सब देशों में जो भाई रह गए हैं और उनके साथ जो याजक और लेविया अपने अपने चराय वाले नगरों में रहते हैं, उनके पास भी ये कहला भेजे कि हमारे पास इखटा हो जाओ, चारवचन तब समस्त मंडली ने कहा कि वे ऐसा ही करेंगे क्योंकि ये बाद उन सब लोगों की दृष्टी में उच्छित मालूम हुई, तब दाओ इस अपने श्राय नगरों को संग लेवकर बाह को किया और किया तरकी पी किलाता था और यहुद के भाग में था कि परलेशों यहुद को संदुग वाला नगरों से ले आए, वो तो करवों पर इगाजमान वाले थे और उसका नाम भी यही लिया जाता था. तब यहुवा का कोप उज़ा पर भड़का उठा और उसने उसको मारा क्योंकि उसने संदुग पर हाथ लगया. हाथ लगया था, वो वही परमेश्वर के साम में मर गया. उस दिल दावद परमेश्वर के संदुग को अपने यहां कैसे ले आऊ. परमेश्वर का संदुग उबड़का उसके घराने के पास थीन मेहने तक रहा और यहुवा ने उसके घराने पर और जो कुछ उसका था, उस पर भी आशिष दी. प्रार्दन, प्रेमगल तन्री, कुर्पगलमा गोप्पदेवा, एसु क्रिस्थु गनमेना परश्दु मेन नामम लो निन्नो स्थु थीस्थु गनपरस्थु नौन्टु नाम। योका उदेकाल समयमंदु ना तन्री, आराधन कुरकु मेमु समक्कूडियों तुन्डगा, ममलानु मेर बहुगा जनापकम चेश्कोनेंडी, मानोट नानोटिकूंडा, वेलुवड़ु नित्टुम्ट्रति माट कुडा, निको महमन तेच्चु विदमुगा, ना तन्री माकुनी उपदेशमनो अनुगर हिस्तुरम्माने प्राधिश्कूंट नान। नन्नू ममलनु मीचेत्च कपचेप्तु नान, मारुगमुलोँ नट्वण्टी वारनी, सक्खालमुलोँ मीचे सन्नितिक्ग नलिपि श्तुरम्माने प्राधिश्कूंट नानी विदंगा, इ यहीं नम लो स्तुतिंछी प्राव दिन चादिगा बेड कुंतु नम ना तंरी। आमेन। मरो कसारी देवोड की मजल को गुष्टान की देवोड छूपीं नेटमने पीशन के वंदनाल चली है। और फिर दुबरार परमेश्वा ने आपके बीश्वी मुझे लिए लिए है, परमेश्वा ने इस अनुखरों को और गुरुपा को दिखा है, इसके लिए में उसके दिनिवाद देता हूँ यह का गुरंदम लो रायवड नेटमुटी मातर लो दाविद यह का आलो चना आश्या मनके कहना पड़ता हूँ तुनरी और इस पड़े हुए वस्वचन भाग में हमको दावद का जो आश्या है और उसका जो विछार है उसके बार में पता चलता है यह का मन्दसमु अननते देवनी सन्निद्यानी मनको बलेड़ पर्चवड़ता हूँ तुनरी यहां आप संदु के विश्या में लिखा गया है संदु कहने से यह परमेश्वर का उपसिती है अधे विदंगा हिबरी तम्मीदव अध्यायम नालग वच्छनम लो रायबढ़ यूंट नदी इसी प्रकार हिबराणी के पत्री नौ अध्यायम उसके चार वच्छन में लिखा गया है चद्मने बिगरगा चिकरिंचिना अध्यायम अध्यायम नालग वच्छनम लो रायबढ़ यूंटी माठ प्रकारंगा अ मन्दसमों अनेट्वन्टी दानी लो येमी उन्ना इधान्टलो यहाँ पर हिबराणी के पत्री नौ अध्यायम चार वच्छन में लिखावा दानी के दुरुगा उकटी दू पार्थी उन्सवड़ी होन्नादी देखे उसके सामने एक दूबदानी लगाया गया है अध्यायम चेशने टूटी अप्रायनम अंतक कूड़ा वार मन्ना उपुझीस्तु अचीटना इसरेल परजा चालिस वर्ष्ट जिनोंने यात्रा किये है उसे मैं मन्ना को उसने उन्होंने आहार की रूप में लिया है और विवरन रूप से इस विशे में भहुत सारे विचारों को बातों को रख सकते हैं लेकिन उतना समय हमारे पास नहीं है इसलिए और थोड़े इस विशे में हम ध्यानमन के लिए कोशिश करेंगे मन्ना को अर्धम अर्धम जे स्कॉल्स नहीं है और हमको इस मन्ना के विशे में इसका मतलब क्या है जो समझना वो विशे क्या है वके शरीरम लून लूंडी देवनी संनिद लो बल्ला पात्र नी गुर्त चेस्ता हूंट नहीं है और एक शरीर में हमारे सामने जो मेज रखा गया है वो पात्र को हमको दर्शाता है और इसले इसकी विशे में आगे बहुत सारी बाद लिखे गया है और एक शरीरम लो नूंची कार्ट सबड़ नहीं रख्तमों अगा शरीरम नू गुर्त चेस्ता हूंट नहीं पात्र नहीं और हमारे लिए लहु भाया गया हुआ एक ही शरीर जो है और शरीर और लहु जो है यह मनना दर्शाता है चिकर इंचिने ट्वंटी अहरोन खर्रा निकोड़ा राय बढ़िए और देखे इसमें यह भी लिखा गया है कि हारुन की चड़ी जिसमें फूल फले है और हारुन की जो चड़ी है जिसमें फूल खिली है वो परमेश्वर के राज को दर्शाता है एसु क्रिस्टु प्रभवारु इलोकम लो मनको रखु कुमार अनुगरहिं सबढ़ता है और प्रभी एश्य मसी हमारे लिए इस अंसार में पुतर की नाही अनुगरका की दिये इसलिए एश्य किताब उसका त्रेपन अध्याय उसके पहले दो वश्य में लिखा गया है या भई मोड़ा अध्याय मो त्रेपन अध्याय में मुतिले जेशन समाचारम यवड़ो नमेनो एहोवा बाहु यवण की बायलु पर्चबड़ेनो लेता मुक्कवलेनो यंदेन लिखाये दो वश्य में पहला और दो जो समाचार हमें दिया गया उसका किसने विश्वास किया और यहोवा का बुझबल किसपर प्रगठ हुआ क्योंकि वह उसके समान अंकूर के समान और ऐसी जड़ के समान उगा हुआ है पुरे बाइबल में गर हम अगा समझेंगे एसु कृस्ट प्रभु आरने साधुरिष्ट को माने को अक्षरालक सूचिन बढ़ता हूं तुनर प्रभी एशु मसी के साधुरिष्ट जो जो वच्छन लिखा गया है हमको वह सूचित करता है देवन के वेतरेक रूप इमपड्द आ लूए यहां इस साध़ित किया है और प्रभु के खिलाब जो कुछ खरे होता है वो कोई भी जो है बढ़ते नहीं है, सफल नहीं होता है दो भाई शापित किया है भाई शिक फरेशी का गर्षो बढ़ता हूं नाटे येशु क्रीशु प्रववार ने सूचिस्ता हूं तुनादी और ये पर हारुन के हाथ में जए छडी है जो फूल खिले है वो प्रभी एश मस्तिको साधुरिश है ये अगर उसके बातों को नहीं सुनेंगे तो क्या हो सकता है उस विशे में हम पहले के बातों में देख सकते हैं और और उस खोरा के पीछे जो कोई चले है उनके परिसिती क्या हुए आखरी में हम सब जानते हैं पड़े है और इतना है नहीं उसमें यहाँ पर वचन के जो आगनिया के जो पतिका है उसके विश्यम भी लिखा गया है और वचा का जो पतिया है यह क्या है देवुडू मोशे को इचिनट्वन टी शासनमलू पदि आगनलू अने मनम चेपकूंटा हुँटा हुटा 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 और वचा की पतिया जो उसमें रखा गिया है मुसा को परमेश्वने दिये हुए यह दस आगनिया है यह पदी आगनले बाइबिल अंथटलो लिख्या पड़िए और यह दस आगनया ही है बाइबल में सारे जगा लिखा गया है यह पदी आगनले लेक पो ते इरोज मन की परशुद्ध ग्रंदमों आने पेरु पेटब ने अटमटी बाइबिल मनावधद लेदु अगर यह दस आगनिया है अगर नहीं होते जो हमको ए किताब दिया गया है इसको जो बाइबल करकर नाम दिया गया है यह हमारे पास नहीं होता यह मन्दसमनु गुरिंचने टमटी उदेश्यमु इह मन्दसम योगा दाविद दानी विशेय में तना आलो चनननी तना परिपालन लो उन्नट्मंटी पेद्दलनो अनेक लो तो चर्चिंची इर्वाई समच्रालू एकड़ उन्दधी अमन्दसम एकड़ उन्दननी और दाविद जो हमा उसके नगर में अभीनादाव इंटलों इविच साल के इ अभीनादाव इंटलों उन्ननत कालमों आयोका मन्दसम एकड़ प्रत्यक्षतन गुरिंची यवर की कोड़ अर्दन खालेदू और ओबेदम के घर में जब ये संदुक रखा गया है उसके विशेय में जो प्रत्यक्रता है किसी ने भी ने समझा दाविद तना राज्जान और दावद ने अपने राज्जी को स्थिर करते हुए आया है स्थिर पर्च कुंटू वच्छिन पटकिनी तना आलो चनननता कुड़ा अशासनमल मीदा आयना दुरिष्टि केंदर करी इस तो अची इंटनादू और स्थिर करने के बाद भी उसके सारे जो विचार है उसक पहले क्या जानना है और पर्मेश्वर को हम किस रिती से आरादना करना है अगर प्रभु की उपस्तिती हमारे बीच में नहीं होगा तो हम पर्मेश्वर की आरादना नहीं कर सकते है यपढ़े ज और सकते हैं और पर्मेश्वर के सारे जो वाचा है हम ग्रहां कर सकते हैं उसके बादी है पर्मेश्वर की आरादना करने के पात्र बनता है जब दावीद खलिगी उणतो अच्छी नाडू और ये विचार उसके समझने के विशय में दावद ने रखा है और अज भी आज के दिन में हमारे बीच में परमेश्वर का उपसिदी है यह मैं विश्वास करता हूँ और कारण क्या है कि मैं इस बात पर विश्वास कर रहा हूँ और उसके आधारित हमको दिया गया हुआ यह पवित्र बाइबल है अभी नादाव इंटल उननत कालम कुड़ एक आशिरवाद हम कुड़ इस्ट्राइल मद्द लो जरिगिनेटलो कलिगनेटलो मनको एककड़ विन पड़ा लेदू जो आशिरवाद संदुक रखने के द्वारा आया है पुरे इस्राइल में किसी भी स्थान में उस समय वहाँ पर चट्चितनी की आगया है अगर मानमोकट गमनिंचाल एंटिदनेंटे देवनी मंदसमानी चेपता हुन नादू दाविदू आधिकार नंद नंद नादू विचारिस्ता हुन नादू कानि देवनी मंदसमानी तना स्वसंखलपम तो दाननी तीषकोन सुन्याड़ विश्यामो ताननी गुर्तेरगल एक पोतो इच्छना सुन्याढ़्य साफ्रवत्ति और सारी आधार कीडिकारी है उनके पास सलह लpha है कि संदुगों किस विचार में लेकर विचार कि व pessimने नढकर रहना है लेकिन लेकिन आधिके परमेश्वार की इच्छा है उसकी विशय में उह जाननना पाया है और यहां पर किसी की भी जो सलहा ना लेते हुए ये सो संदुख है जो उबिदेदों है उसके घर से लेकर आ रहा है और उसने उसे पहले परमेश्वर के पास से कोई विचार परताल किया है और कितने ही उत्सा के साथ जो है बहुत ही गीद गाते हुए ये संदुख को लेकर आ रहे है इकड़ो का प्रामुक्य मेरे तो विश्य मुमान को कन पड़ता हुए और यहां पर प्रामुक्य विश्य हमको दिखाई देता है अबिनादाब इंटनें ची तीसको न राबड़ न तुन ए इसे उन्होंने तयारी किया हुए और इस प्रकार के ने जो गाड़ी को त्यार करकर जो है उन्होंने रखा है इकड़ ओकट मनम ग्रहीं साल एंटी दे नंटे और इस पर क्या घरहन करना है दावीद को तेड़ो का विश्यान ने और दावीद ने यहां पर कौपी किया है यह ती दा कापी को तेड़ा नंटे उस्टे यह क्या कौपी किया है एड़ नेललू फिलिस्टी विल मज्या आ मंदसम उन्नारी और साथ महने तक जो है वो संदुक फिलिस्टीयों की बीच में था मज्या उन्नापडु वारिक कलंगी ने ट्वंट्यस में अस्टोद गुडिलो वार मज्या लो खलंगी नेट्वंट्यस भयानकमै नेट्वनत्य कौपी कौण आंपरिस्तितिलन वारू ग्रहिंचिन नेट्वशं अकिन्डे वाए अट पारिने देवनी मन्दसम ही कि अपारा नस्टम कलो दुन्टुना दनी वार ग्रहिस्तु अचिनारू अब फिलिस्ती जो लोग है अस्थो जो देवता है उनके बीच में उस संदु को उस समय के लिए रखा गया था अब बंडी निक्ती इस्राईल जनांगम अध्यों लोग तोलिस्ता उस तुन्तुनरू अर कभी जो है वोही नहा जो गाडी है बनवाकर और जो बल वो जुवे में कभी भी नहें गहते है वैसे लेकर लेकर आकर वो जुवे में जूते है और उसको डाल कर लेकर आया है योका संदर्भान नि मनमों आलोचिन चेशते इस संदर्भम लो देवड यवरु मध्यन उन्टाडू अनेट वंटिदी मनक्स पस्टम होता हूंटूने और ये संदर्भ में ये बात को हमें पता चलता है कि परमेश्वर किसके साथ या किसके उपृस्टिती में उ रहता है देव न प्रजल खानी वारि मध्य लो देवड उन्ट्टू देवनी सन्निदी वार मज्यल उन्डदू अनी रुजू चे बढ़तो चीन्टने। और यहाँ पर इस बात का साबीत हुआ है कि परमेश्वर का उपुस्तिती उनके बीच में नहीं रहेगा। देवनी वागधानम चेशने ट्वन्टी वारी प्रजल मज्यलों ने देवनी उन्टडनी रुजू चे बढ़तो चीन्टने। परमेश्वर ने इस बात को यहाँ पर साबीत किया है जिस प्रजाओं से परमेश्वर ने वाच्छा बांदा है उनी के बीच में परमेश्वर रहता है। अबिनादाब इंटलो उन्न पटकिनी अकड़ ये विदमाइने ट्वन्टी नस्टम कलगलेदू कानि देवनी सन्नीद मात्रम अकड़ा प्रत्यक्षत प्रत्यक्षंगा खनुपड़ी नटलगा मनको चदू ते मनको ग्राहियम कालेदू अबिनादाब के घर में ये संदूक जो है रखा गया है उससे में किसी प्रकार का जो है जो है घटना है हुआ है यहां पर लिखित नहीं किया गया है इस मन्दसमन गुरू इंची नट्वंटी आलो चिना दाविद की यला वच्षिंदी आ मन्दसमन यलाग तोलाला ने उद्देशा नी अकड़ा फिलिस्तियों यलागो आप बंडी नी कट्टी तीशको नुच्यारो दाननी केंदरी करिस्त अचिना दाविद और किस प्रकार फिलिस्तियों लोगों ने उस संदुक को वो बेल गाडी में जो नेरीते से बनाया था उसमें रखकर जब उन्होंने लेकर आया है उस समय उसको देखकर ये प्रतिकता दाविद को वहाप समझा है और यह बात को भी यहां पर साबित करता है कि कोई भी आदना जो है स्तुति दिनिवाद करते है किसी को भी देखकर उसका नकल करना हमें जरूरी नहीं है अनुकने दाविद चेशनेट उन्टी पन नी देवड दृष्टिस्तो अच्छिनाडू और दाविद ने जो काम यहां पर खिया है परमेश्व ने उसके पर दृष्टि लगाया है और यह संदुक उसने गाड़ी में जो बनवाये थे उसमें वो जा रहा है आरभाटम तो यहन्तो शक्ति प्रभावल नन निटनुकूद प्रदर्शिस्तो देवड नी आरादिस्तो ने बाईल देर तो अचिन नारू और इस अध्याय में हम पढ़ते हुए आये है एक जगह आने के बाद वहाँ पर क्या हुआ है और इहां पर लिखा गिया है कि जैसे ही कि दों के खलिहान तक वो पोच है बेल ने अपने पेर को वहाँ पर ठोकर खाई है इस संदरबम लो उका वेक्ति आम मंदसान ने पटकोटाने के चेही चापिनाड़न राए बढ़ते हैं जैसे ही बेलो ने कुछ ठोक वहाँ पर उनके पेर फिसले है एक वेक्ति ने उस संदुक को चुने के लिए पकरने के लिए कोशिश किया अदे मला रेंडो समयल गरंदम लो राएबढ़न ने प्रकारंगा मंदसान ने मुट्टुक नड़न राएबढ़न दूसरे समयल में हम यह संदर को देखते है कि वहाँ पर उन्हों ने यह संदुक को चुआ है यह संदुक को चुने के लिए अपने हाथ को लगा यह संदुक को चुने के लिए अपने हाथ को लगाया यह संदुक को चुने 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 को और में किस परकार परमेश्वर की और अथयंति आपना करना है इस बात को वो जो जानकर, उस ने जान लिया है और यह यह बातों को लेकर देख कर दावुद जो है मन में वहती व्याकुल हुआ है यह का मंदसा नी अबेदयोदों में इंटी दवगर के थीशकों नी राबड़तो अचिंट नदी और उसके बाद ये संदुक को अबेदयोदों के घर के पास लेकर आया गया है आ कुटुम्मा नी देवडो आशिर्वद इस तो अचिंट नी और उस परिवार को परमेश्वन ने आशिर्वाद दिया है अशिर्वाद अशिर्वाद किते दिनों में आया है के वल तीन महेने में इरवाई समच्तर आलो अभिनाद आव इंटल उननंत वर को ये आशिर्वाद मो ये गुपतनमा कड़ खनपड़ लेदू और इस साल तक ये संदुग अभिनदा के घर में था किसी भी आशिर्वाद को वहाँ पर दिखाई दिया है यहां पर मुड़ने लो देवनी आश्रिवाद आलो खना पड़तो हो नहीं लेकिन आपर अवेदेदु के घर में जब संदुग लाया गया तीन मैंने ही में ही परमेश्वर के सारे आश्रिवाद आश्रिवाद दिखाई दिया है गरन को इवन चीक आलों सब्सक्राव दिखा हूबसेई दिखें लायाओ नहीं दिल्यवि में लाया जो फूल के तो हुआए उसमें जो फूल है विष्यानी गुर्थेरुगुतु अच्छनाडू और उपेदेदें के घर में ये संदुक रखने के दवार वो आश्रिवाद पारा है इस बात को दावुद ने जान लिया है ये आश्रिवाद ने इस पस्थम विदानम लो गुर्थेरुगी और ये सारे आश्रिवादों को पस्षिरूप से ये सारे वादों को जानकर दाविदू आका मंतवसा ने तीशको ने देव ने मंदिराने कि तीशको ने रावालाने ट्वंटी सदूध देशया ने कलिगिए उँडी आम मंतवसाम करकूं मरला सी 9 मैने प्रयाना को अगू इस विचार को रखते हैं फुर दुबारा उसको लेकर संदुक को लेकर उसने दुबारा यातरा किया है दिन कंटे मनमोगत गुर्तुंच का वाला और इसमें एक बात को हमें याद रखना है परमेश्र को इसमें बाता में प्रवेश करना है अब देखने के लिए ये तो संदुक एक वस्तु रूप के दिखाए दे रहा है लेकिन ये संदुक ही है लेकिन परमेश्वर के सारे उदेश उस संदुक में रखा गया है इस बात का वहाँ प्रकडिकरन किया गया है अब ये संदुक आप में है या नहीं है इस बात को आपको जानना है अब इस संदुक में रखा गया वाचा का जो पठिया है आपके गले में और आपके रुधे में है या नहीं इस बात को आपको जानना गरहन करना है अगर ये संदुक आप में है और संदुक में जो वाचा के पतिके लिखा गिया है वो बात या आपके जीवन में है तो निश्य आरादना करने के लिए वो सारे आपको परस पर पुछा करते है अब फिर दुबारा वहा से लेकर संदुक जब मंदिर को यादर कर रहे है कितने बलीदानों को उसने किया है कोई बता सकता है लिकिन चपड़े हुन नदी और ये बात को लिखा है है हमने पढ़ा भी है इनने अड़ुगल को कसारी और अड़ुगल को कसारी बलुला रिपिस्तू अच्छी इंटना और छे कदम में वो एक जुबली को चड़ाते गया है और अड़ुगल देन की गुर्थ कन पड़ता हुने और अच्छी जो संक्या है वो मनिश्य को दर्शाता है अच्छी जो उकित जो संक्या है और अच्छी जो संक्या है वहाँ जब संदू को लेके जा जा रहे थे चे कदम में एक बल्ल कर पशुगल को बलिदाओगल को शंची आप कर दाविद के संकल्प मों चाला मर्मयुक्तम करना पड़ता हूं और दावुद का जो संकल्प भी हापर दिया गया है बहुत ही रहसे रूप से दिखाए दिरा है इस्राइली लो उनने ट्वंटी प्रजल अंदर पक्षम का आयना बलूल अर्पिस तो अची इस्राइल के पक राओकार उसको लेकर उठाए लेकर आना है यह सारे बाते वहाँ पर उसके कारी के दवारा दिखाए दिया गया है यह मातलू रंडव समयल आरवज जैने पंट नंने से लेकर आगे वाचंद तक जो है इसंधर में लिखागया यह तरवात मिर चदु कंड लिए अन्ता छे वदिस्त अची इंट नरू समस्त इस्ट्राइल प्रजल निमित ना बलु लार पिस्त अची इंट नरू और छे खतम में एक बार वो अरपनों कर रहे हैं यह सारे इसाल के पक्ष में इस बलेदानों को चड़ा रहे हैं हम वेक्तिकत रूप से हमारी परिवारी रूप से हम किस परकार के बलेदानों को चड़ा रहे हैं और परमेशोर के सम्हुग जो है उनके लिए प्रादना करना है और यह आदना भी हमको करना है अगर जब हम ऐसे करते हैं उससी समय परमेशवर हमारे प्रादना को हमारे आरादना को अंगिकार करता है अगर इस प्रकार परमेशवर के पास आपके प्रादना हो अगर आप नहीं कर पाओगे मानो इसी प्रकार है जो बेल गाड़ी पर संदु को लेकर आया गया है और उसमें कोई भी आश्रवाद नहीं है उसी प्रकार आपका ये आरादना नहीं जाएगा अंदकनेकर रायबढ़ इंटु नदी संक्या कांडम नालुगु पधियन वच्छन चर्थरा गिंदी किताब उसका चार अध्या है उसका पंदरा वच्छन कोई पड़ेगा नालुगु पधियन चार अध्या है उसका पंदरा वच्छन है इंटी किताब ये वर मयाला अंटने दीने मंदसान इवर मयाला और ये संदको को उठाना है कहाती लोग जो है विलन्ता कुड़ा लेवी वंशान के चेंदीने ट्वंटी वारे खानी वारलोन उंचे कुंतमंधनी विबजिंच वरतो चींतना अब ये सारे लेवी के वंशाजी है लेकिन उसमें कुछ लोगों को अलग-अलग किया गया है ये खाती लोग का काम है कहाती लो मयाल शने ट्वंटी ये मंदसामनों केवल अम वार मयातम मात्र में आ मंदसाने मुटटाने की वील लेग जिसने वेक्तिने हात लगाया है वो कौन है चपाल मेरे आपी बताना है बुझ्जा दन मूटतो चुझ्जा देने ये वंशाने के चेंदिने ट्वंटी वाड़ाने मनम ग्रहिंचा लिकड़ा भाबर कि वेक्ति का जो हाथ लगा है और मुझ्जा है वो किस वाजग प्रह से लगाया हूँग वेक्ति है कहातीओ। वेक्ति है आंटे दी नर्दमें इंटिन एंटे यवर। ये पन चेयालो संगम लो मंदिरम लो यह पनिचेया लो वारे अपनि चेटान की नियम इंपवड नेटमन टी वारे अपनिचेया ली अनि राय बढ़तों तुनना अब यह कहती है जो इस संदुक को उठाना है लेकिन छूना नहीं है इसका मतलब यहां पर दर्शाता है कलिसिया में जिसको ज अवalen भा के लिए अव्डेनों और दे लैघाए तुनें में अब यह पर शुते हैं नगले आशिरवाद अवेन भाटल एन टार। में अवेड़े अब धिया थे अवेड़े ती हमन्ना है यह सारे अशिरवाद मिलने का राण किया है यह ज посмотреть है पता नहीं है मैं, मंदस हमारी इंट्वें आर् kehड़ को आशितल प्रफिक треть अशिरवाद में प्रफिक चकर्ण में आशिरवाद काने कघन है कारण कया है? अशंदुक ने घरपिए है मां आयने के कावली मज़नर सो Алँच मज़ने processes केवल उसके लिए एक रखवाला की समान बना हुआ है और यह बात को दावुद ने जाना है परमेश्वर के बातों को सुनकर अगर हमारे कामों को हम करेंगे परमेश्वर उसमें आशिश देता है और यह बात को उसने देखा इसके बात तुरंत जो है एक रखवाला कामों करता है निश्यक किया है परमेश्वर से उसने पूछा और उसके बाद यह संदू को फिर दुबारा यह मंदिर में ही रहना है उसके लिए उसने यात्रा शुरू किया और भात यह रुदय के पूरवग जो है उसने इसको लेकर आया है आविदंगा तीसकों रावटम वलना अधिया है उसके बात लिए उसका प्रतिकता क्या है उससारे बात लिखा गया है घर जागर पढ़ सकता है विवरन में दाविद इन्थ प्रयाणम लो सौल दिनमलो योका मंद समन गुरूंची यवरु कुड़ा विचारन चेले राइबड़तों चीटने और सौल के काल में यह संदू के विशे में लिखा गया है किसी ने भी जो है उसके बार में विचार नहीं किया है निवू इन्नी रोजू आरादन नहीं कर पारे हो ऐसे सिती में हो और आरादना करने के लिए परमेश्वर आपको यहाँ पर मोका दे रहा है लेकिन वो मोका आप ले नहीं पारे हो कहाती के घर पे यह संदुक रखा गया है लेकिन उनके बीच में किसी प्रकार का आश्रवाद नहीं मिला है आप मंदिर आरे हो सब कुस देख़ रहे हो सुनरे हो ग्रहन कर्या हो लेकिन परमेश्वर के लिए आप कुछ नहीं कर पारे हो और आसने चले जा जा रहे हो लेकिन आज कि दिन परमेश्वर आपको एक मुणका दे रहा है लो देवनी एविदंगा आराद इंचालो एकाल राय बढ़तो सुन्टाएं और पर पर प्रमेश्वर को आप किस प्रकार उसकी आरादना करना है इसके विशे में आपर लिखा गया है यहां पर उसके द्वनी के साथ इतने उसके अचा के साथ गीतों के साथ वो इसको लिकर जा आराद नलो तना वंती में अटी में वास्तर लुड़तों पर निकल चुके है यहां पर उसके पहले दो वास्तर आप पड़े है अग्वर के नाई हमारे बीच में वर आप है उसने सभों को आकरशित किया है अदे मुरान पाइना व्रेलाडबड़ी आ कलवरी मुरान पाइना व्रेलाडबड़ी मरनीस्तों अच्छी नाड़ू और वही उस कलवरी क्रूस पर वो लटकाया गया है और हमारे लिए मारा गया है आईना चेश नेट्वंटी इगोपकारियम अंटे नलबाई समस्चराल अंतक पूर्वम नाल गोंदल मुपई समस्चराल इश्राई लनेट्वंटी वारू हेब्री लनेट्वंटी वारू दासत्वम लोने देवड विडिपींची नाड़ू और 430 जो दासत्वमे थे हिब्री लोक है या इजराई लोक है उनको परमेशो ने चुड़ाया है और उसके बाद 40 साल तक उस जंगल की यात्रा उनने किया है और उस परमेशो को किस प्रकार आदना करना है इस बात को उसने सिखाया और ये सारे विशय को दावद ने घरान किया आईना ने करको ना करको चेशने ट्मोट अबलिया गान गुर्त चेशता हो नाड़ू और प्रभी एश्य मसी इन सब गातनाओं में सादृष्य होते हुए आपके लिए मेरी लिए अपने बलिदान को किया है इसको बताते है आईना मानक चूपिचने ट्मोट असादृष्यान नो ग्रहिंचने ट्मोट वाड़ वाडवेते और दिखाया हुए बताया हुए यह सादृष्य अगर आपने ग्रहन किया है परशुद्य ग्रंदमंत्य कोड़ एसु कृष्यू प्रभवार ने ने गंटा पदंगा चपवाड़ तोसुन तुन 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 अब प्रभी एश्य मसी पुरे अगर बलिदान चड़ाय हुआ प्रभी एश्य मसी अगर आपके रुदह में है ने लो निवी रोज गंतुल वेशी देवने सन्नित लो आरा दिन चाला और आप उचलते खुते हुए बहुती खुशी के साथ परभी एश्य के साथ परभी एश्य के आतना करना है ने ने चा आरा दिन चेट्वनटी थरुनमलो चाला मंदी एडुस्ता उंटर और परमेश्वर के आतना करने के विशह में बहुत सारे लोग जो है रोते हैं इंदुकेड़ वाली क्यों रोना है देवड मन पक्षंग में चेशने ट्वनटी खारी आलन बटी अदबुत आलन बट मन व युआ हैं इक आण था हैं और आरा दोशेव करने के समथ में बैबल में कहां पर पी जो है आरा द्ना करने के समेह में कीसा नेaggiा ग्रुस्ट की अपने आफ। अगर आपको दिखता है बताईए देवने सन्निद लो संतोशम तो देवने आराधना ने ट्मिंट और परमेश्व ने जो बलिदान चड़ाया है उसको गहान किये है उस घर गहन करने के प्रतिरुक में आराधना करना है और सबी कि अपने आराधना की शेली है फिलिस्तियों ने गाड़ी बनवा कर उस संदुको उनने बिजवाया है दाविद अदे आचरन चेशी नड़पीस तो अचनाड़ू और दावद ने इसी का इसी रीती रिवाज की अनिकुरन करते हुए इसको चलाया है उज्जा मननम द्वारा तन ग्रहिस तो अचना और मिला है निवीरो जी यहां घ्रहिस्ता आओ यहां आलोचन जेश्ता आओ आफ देवन वहीद आगा आराद इंचालान अटवं ती निया आलोचन लो निया का ग्रहियम लोन की उननने वे निवे ग्रहिं चावल सिंदगा उन्टन अग और आज के दिन यहां आपके जीवन मे आप इस प्रकार के विचारों को ग्रहन को रखे है, जो भी मन में आपके विचार ग्रहन है, या आपी को पता है, चिट्ट चिवरगा, सौल कुमार ते मिकाल एम जेस तो चिनि, और सौल के जो बेटी है, मिकाल उसने क्या किया है, दाविद रेमन तो चिना में, राइबड़न के दक्कड़े किंदा, वहाँ पर लिखा गिया है, रुदयमना आनने, हीन परचिन और रुदयमने उसने उसको हीन जना है, देवड़ु ग्रहिंचे वडगा उन्टनाद। और प्राभमेश्व ने इस बात को ग्रहन किया है, यह जो सामने आरादना करता है, किसी भी रुप से उसको हम उंगली उठा कर दिखाना नहीं है, देवड़ने मनम आरादिंचला, तनो दाविद निंदिंची दाविद नी हीन परचि तनो जीवितकालमन ता नास्टपोतो चिना, दावड को जो है, निंदा करते हुए, उसको हीन जानते हुए, जीवन बर जो है उसने पष्टाया है, अंधुकने मनम देवड़ने सन्दिध कोचिना पड़ु, देवड़ने एविदंगा आरादिंचली नाँटे मनम अज्यलो, देवड़ने मन्दसम उणडाला नाँटे देवड़ने सन्दिध मनमनलो उणडाला, और इसले हमारे जीवन में आऊच कि दिन, परमेश्वर की आरादन हमें कैसे करना है अर्थाद, यह संदुख हमारे बीच में रहना है, परमेश्वर का उपस्तिती हमारे बीच में रहना है, अगर इसकी ऐसा है तो, देवनी प्रादन जेसकों ले नेलागो आराद इंचवल नो सिध्ध पड़िरावाल, और और इसके बाद दुसरे समय जब संदुको मंदिर में लेकर गए है उस समय दाउद ने जिस काम को करना है उसी करवाया है उही खाती लोगे के साथ जो है उसने उठवाया है देवनी सन्यतलो मनम आराद इंचे दी मनम बादयता और परमेशवर के पुस्ति ने परमेशवर की आरादना करना यह मारी जिम्मेदारी बनता है इबादयता आनाड़ दाविदी तीसकुनड़ और यह जिम्मेदारी उस दिन में दाउद ने लिया है इन रोज एसु कृस्ट और आंस के दिन प्रभ्य ऐष्म श्र sworn मसीट के द्वारा आपको मिला है अंदर पक्षम का दाविद आरादन जैस्तो जैसे लिए उसमें हरेक्प्राजाओ के बख्ष में दावद ने आरादना किया है ये विदंगा देवने आरादना करने के लिए ये मोका हमें मिला है और इस परकार परमेश्वर की आरादना करने के लिए परमेश्वर हमारी साहिता करें झाल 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 झा